Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे NEET 2023 के सिक्योरिटी अमाउंट रिफंड के बारे में। यानी कि आपने जो सिक्योरिटी अमाउंट डिपॉजिट करवाया था एमसीसी की counseling के थ्रू या state quota की counseling के थ्रू, तो ये कब तक मिलने की पॉसिबिलिटी है उसके बारे में हम बात करेंगे। साथ ही साथ इसके लिए एलिजिबल कौन-कौन से कैंडिडेट हैं और वो कौन-कौन से कैंडिडेट को मिलेगा, किस अकाउंट में ये पैसा वापस आएगा, तो इस विषय में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। all india quota के भी बारे में बात करेंगे और स्टेट के बारे में भी बात करेंगे। जैसा कि आपको सबको पता है, all india quota की counseling एमसीसी द्वारा करवाई जाती है MBBS, BDS, BSc nursing course के लिए, और सभी की जो सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट होती है वो इस प्रकार से होती है। यानी कि दो प्रकार की fees आपकी डिपॉजिट हुई थी जब आपने एमसीसी की counseling करवाई थी, चाहे वो counseling mbbs की हो, bds की हो या बीएससी नर्सिंग की हो। तो आपने जो सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करवाई थी वो डीम्ड के लिए टू लाख रुपए डिपॉजिट किया था आपने। ये दो प्रकार की fees डिपॉजिट हुई थी admission के टाइम में। सबसे पहले registration fees डिपॉजिट हुई थी जो नॉन रिफंडेबल है, जो नॉन रिफंडेबल है वो डिपॉजिट हुई थी registration fees डीम्ड के लिए फाइव थाउजेंड रुपीज डिपॉजिट हुई थी। और जो रिफंडेबल है सिक्योरिटी मनी वो दो लाख रुपए डिपॉजिट हुई थी डीम्ड की कंडीशन में। अब ऑल इंडिया की बात करें तो ऑल इंडिया में जो U R E W S category के कैंडिडेट हैं इनके लिए वन थाउजेंड नॉन रिफंडेबल, ये fees आपको वापस नहीं मिलेगी। registration fees सिर्फ सिक्योरिटी अमाउंट ही वापस मिलेगा। तो ये जो वन थाउजेंड है ये नहीं मिलेगा आपको। और ये जो यू आर और ई डब्ल्यू एस के अलावा जो S C, S T, O B C, P W D candidate है उनके लिए फाइव थाउजेंड यहाँ सॉरी फाइव हंड्रेड रुपीज डिपॉजिट हुए थे। ये registration fees है, ये नहीं मिलेगी। लेकिन जो सिक्योरिटी मनी है ten thousand U R E W S के लिए डिपॉजिट हुई थी और बाकी के लिए फाइव थाउजेंड हुई थी। तो ये फाइव थाउजेंड आपको वापस मिलेगी। और जो U R E W S के कैंडिडेट हैं टेन थाउजेंड जिनकी डिपॉजिट हुई थी उनको टेन थाउजेंड यहाँ पर वापस मिलेगी ये। तो ये दो प्रकार की जो fees डिपॉजिट हुई थी उसमें डीम्ड की कंडीशन में दो लाख रुपए वापस रिफंड होगा और all india quota की कंडीशन में दस हजार और पांच हजार रुपए अकॉर्डिंग टू कैटेगरी ये आपको रिफंड होगा। इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं मिलता है, न कोई पैसा कटता है। जितना आपने पे किया है उतना का उतना आपको वापस मिल जाएगा सिक्योरिटी मनी अमाउंट। अब ये जो सिक्योरिटी मनी है ये कब तक मिलेगा, ये सिक्योरिटी मनी है ये कब तक आपको आपके अकाउंट में मिलेगा? तो ये देखो जो counseling है 2023 की वो फिफ्टींथ नवंबर 2023 को खत्म हुई थी, यानी कि जो counseling की लास्ट डेट थी वो 15 नवंबर 23 को खत्म हो गई थी। हालाँकि 30 सितंबर को लास्ट डेट थी, लेकिन फिर भी इसको एक्सटेंड किया था, ये 15 सितंबर को हो गई थी और ये सभी कोर्सेज के लिए 15 नवंबर लास्ट डेट रही थी। mbbs के लिए भी 15 नवंबर थी, बीएससी नर्सिंग के लिए भी 15 नवंबर और bds के लिए भी 15 नवंबर थी। हालाँकि जो mop up टू होता है बीएससी नर्सिंग के लिए स्ट्रे टू होता है, उसकी डेट पहले ही खत्म हो गई थी और जो लास्ट डेट थी तीनों course की वो 15 नवंबर 23 थी। तो हम यहाँ admission की जो लास्ट डेट है वो यही मान के चलेंगे कि 15 नवंबर 23 को लास्ट डेट थी 2023 के एमसीसी के admission की। अब जो लास्ट डेट रहती है एमसीसी के admission की, उस लास्ट डेट से लेकर के यानी कि 60 से 7 डेज के अंदर, उस लास्ट डेज के, उस लास्ट डेट के बाद 60 से 7 डेज के अंदर ये रिफंड आपके अकाउंट में वापस आ जाता है। ये रिफंड आपके अकाउंट में वापस आ जाता है। तो अगर हम यहाँ 60 से 70 डेज लगाते हैं, यहाँ हम 60 से 70 डेज लगाते हैं तो इसमें 16 डेज होते हैं 15 जनवरी तक, यानी 15 जनवरी तक, 15 जनवरी 2024 तक एमसीसी का नोटिस आ जाएगा और उस नोटिस के बाद फाइनेंशियल कस्टोडियन द्वारा ये पैसा सात या दस दिन के अंदर अंदर रिटर्न कर दिया जाता है। यानी कि अगर हम माने तो ये 20 से 22 जनवरी 2024 तक आपके अकाउंट में पैसा रिटर्न हो जाएगा। तो ये इंफॉर्मेशन है कि कब तक ये पैसा आपके अकाउंट में आएगा, क्योंकि इसमें जो फाइनेंशियल कस्टोडियन है वो एमसी, इसमें दो रोल प्ले होते हैं। एक होता है एमसीसी जो counseling करवाता है, और ये जो इसी का डीजीएचएस का ही पार्ट है, फाइनेंशियल कस्टोडियन है, एचएचएल है, एचएलएल है, लिमिटेड है, वो ही इसका पैसा आपको रिफंड करता है, उसी के पास आपका सिक्योरिटी मनी अमाउंट रहता है। अब इसमें हाँ, मान लेते हैं हम 15 जनवरी या 15 से 20 जनवरी, 22 जनवरी के नियर बाई आ जाएगा। तो अब हम देखें कि इसमें कौन-कौन से कैंडिडेट को ये किस अकाउंट में मिलेगा। तो सबसे पहले देखिए इसमें, इसमें डेट दी गई है कि ये पैसा आपको कब मिलेगा। तो इसमें बाकायदा लिखा हुआ है कि ये एमसीसी का जब नोटिस आएगा उसके 15 डेज के अंदर अंदर जो फाइनेंशियल कस्टोडियन है वो आपके अकाउंट में ये पैसा डाल देगा और 30 दिन के अंदर अंदर कंप्लीट कर देगा। और ये जो एमसीसी का मैसेज आता है ये 60 डेज के बाद में आता है, यानी कि Near by 60 days complete, जो लास्ट डेट रहती है वो 60 डेज कंप्लीट होने के बाद एमसीसी का ये मैसेज आता है। 50 से 16 डेज तक ये नोटिस आ जाता है, 50 से 60 डेज तक। उसके बाद में 15 दिन के अंदर अंदर ये कस्टोडियन आपके अकाउंट में डाल देगा और 30 दिन के अंदर अंदर कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि आपको ये पैसा मिल जाएगा। तो 20 जनवरी के नियर बाई ये पैसा आपको वापस मिल जाएगा, आपकी जो सिक्योरिटी मनी। सिक्योरिटी मनी का अमाउंट मैंने बता दिया है, जितना आपने डिपॉजिट किया था रिफंडेबल अमाउंट है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। अब कौन से अकाउंट में आएगा, तो जिस अकाउंट से आपने पे किया है उसी अकाउंट में जाएगा। कार्ड से पे किया है तो उसी कार्ड नंबर पर वापस जाएगा, कि उसी अगर किसी बैंक अकाउंट से किया है तो उसी बैंक अकाउंट में जाएगा। तो आपको कार्ड या बैंक अकाउंट एक्टिव रखना है ताकि आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं हो बाद में। अब ये फाइनेंशियल कस्टोडियन क्या है, तो ये इसी का डीजीएचएस इन द्वारा ही ये नॉमिनेट किया हुआ, इसी के अंडरटेकिंग government ऑफ इंडिया का ये पार्ट है H H L life care limited, इसी के द्वारा ये पैसा आपका रिटर्न होगा, इसी में ये पैसा डिपॉजिट रहता है यहाँ पर। इसके जो अगर आपको मान लो रिफंड का मैसेज आ गया, उसके बाद आपका रिफंड आया नहीं है और भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इसको लिख सकते हैं फाइनेंशियल कस्टोडियन को। इसके नंबर भी दिए गए हैं, मेल भी दिया गया है, लेकिन ये लिस्ट जारी होने के बाद ही आप ये कार्रवाई करें इसकी। अब ये लिस्ट जारी होगी सभी कैंडिडेट की जो कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं, जो कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं उन्हीं की ये लिस्ट जारी होगी। एमसीसी द्वारा लिस्ट जारी की जाएगी, उस लिस्ट में बाकायदे रोल नंबर होंगे और इसमें कार्ड नंबर होंगे, कितनी तारीख को ये पैसा आपका रिफंड आया है, ये सारी की सारी उस लिस्ट में डिटेल होगी और उस लिस्ट के बाद में आपका पैसा अकाउंट में आपको मिल जाएगा, उसी बैंक अकाउंट में चला जाएगा। जैसे ही ये लिस्ट पब्लिश होगी, एमसीसी का नोटिस आएगा, हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप अपने बैंक अकाउंट चेक कर सकते हैं, बैंक से भी कांटेक्ट कर सकते हैं, फिर भी नहीं आया तो मैंने जो आपको कॉन्टैक्ट नंबर दिए उस कॉन्टैक्ट नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। H H L life care limited यानी कि जो फाइनेंशियल कस्टोडियन है उसको आप मेल कर सकते हैं या उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अभी कौन-कौन से कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं, तो जिन कैंडिडेट्स का सिक्योरिटी मनी फॉरफिट नहीं हुआ है उन सब कैंडिडेट का सिक्योरिटी मनी उसी बैंक अकाउंट में वापस आएगा और जिन कैंडिडेट का admission नहीं हुआ है उनका भी सभी का रिफंड वापस आएगा और जिनका admission हो चुका है उनका भी रिफंड सभी कैंडिडेट का वापस आएगा। क्योंकि काफी सारे कैंडिडेट इस कंफ्यूजन में होते हैं कि मेरा तो admission हो गया, ये जो डिपॉजिट हुआ था ये admission क्या ही हुआ था, लेकिन ऐसा नहीं है।
जिन कैंडिडेट का फॉरफिट नहीं हुआ है और admission हो गया है, 2023 में उन्होंने admission ले लिया है, सिक्योरिटी मनी फॉरफिट नहीं हुआ है, तो उन सबका जो सिक्योरिटी मनी है वो वापस आएगा और जिनको admission नहीं मिला है उनका भी सिक्योरिटी मनी वापस आएगा। अब किन किन कैंडिडेट का सिक्योरिटी मनी वापस नहीं आएगा, अब हम राउंड वाइज बात करें तो first round की बात करते हैं यहाँ पर। तो first round फ्री एग्जिट है, जिन कैंडिडेट को seat मिली उनको भी मिलेगा पैसा, रिफंड मिलेगा। जिनको seat नहीं मिली है उनको भी मिलेगा, जिन्होंने अलॉट करवा लिए ज्वाइन नहीं किया उनको भी मिलेगा। यानी कि first round का यहाँ पर कोई रोल नहीं है। first round में सभी कैंडिडेट्स को मिलेगा, यहाँ पर फॉरफिट नहीं होती है सिक्योरिटी मनी। अब बात करते हैं हम second राउंड की। तो second राउंड में जिन कैंडिडेट को seat अलॉट हो गई और उसने ज्वाइन नहीं किया है, उन कैंडिडेट को यहाँ सिक्योरिटी मनी अमाउंट नहीं मिलेगा, उनका सिक्योरिटी मनी अमाउंट फॉरफिट हो गया है। जिन्होंने ज्वाइन कर लिया उनको मिल जाएगा। ऐसे ही थर्ड राउंड का है। थर्ड राउंड में जिन्होंने अलॉट करवा लिया, ज्वाइन नहीं किया, उनकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी, उनको नहीं मिलेगा। जिन्होंने ज्वाइन कर लिया उनको मिल जाएगा। ये अलॉटेड कैंडिडेट को नहीं मिलेगा second और थर्ड राउंड में। ऐसे ही stray vacancy round में भी अगर किसी ने seat अलॉट करवा ली, ज्वाइन नहीं किया, तो उनका भी फॉरफिट हो जाएगा। और स्पेशल स्ट्रे राउंड की भी यही कंडीशन है। यानी कि first round को छोड़ करके अगर किसी कैंडिडेट को बाकी सारे राउंड में seat अलॉट करवा ली, ज्वाइन नहीं किया, seat अलॉट करवा ली, ज्वाइन नहीं किया, उनकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो गई है और उनको सिक्योरिटी मनी नहीं मिलेगी। तो ये कंडीशन है कि किन किन कैंडिडेट्स को सिक्योरिटी मनी मिलेगी, किन को नहीं मिलेगी, कौन से कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल है। अब बात करें हम state quota की, तो state quota की जो रिफंड है, state quota का रिफंड है, तकरीबन स्टेट में एमसीसी के रिफंड के सेवन या एट डेज के बाद में रिफंड आ जाता है, लेकिन किसी किसी स्टेट का पहले भी आ जाता है, जैसे हरियाणा हो गया, यूपी हो गया, इनका पहले भी आ जाता है, राजस्थान का एमसीसी के बाद आता है। तो ये स्टेट वाइज डिपेंड करता है, स्टेट की counseling अथॉरिटी ही इसको डील करती है। तो किसी किसी स्टेट का पहले आ जाता है एमसीसी के और किसी किसी की स्टेट का बाद में आता है, लेकिन ये एमसीसी के सात या आठ या दस दिन के अंदर अंदर आगे पीछे होता है। किसी स्टेट का 15 डेज का भी डिफरेंस हो जाता है एमसीसी से, तो स्टेट का भी समय से आ जाता है ये रिफंड। तो आप अपने स्टेट की वेबसाइट पर एक बार विजिट कर लें। वैसे हम आपको भी बता देंगे कि स्टेट का कौन-कौन से स्टेट का रिफंड आ रहा है, कौन-कौन से स्टेट का रिफंड नहीं आया है, कौन से स्टेट का रिफंड इनिशिएट हुआ है।
वो हम स्टेट के बारे में भी आपको बता देंगे। तो आप स्टेट की वेबसाइट के टच में भी रहें और हम भी आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो ये जानकारी थी रिफंड के बारे में, बाकी अपडेट मिलते ही हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। जैसे ही ये लिस्ट पब्लिश होगी हम आपको बता देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।